संविदा शिक्षक वर्ग 3 या MPTET कहें, इसके लिए आपको संस्कृत सब्जेक्ट यदि चुना हुआ है तो उसका grammar पार्ट कहाँ से कवर करें, इसके लिए सबसे बेस्ट बुक है आप एट स्टैंडर्ड, नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड की टेक्स्ट बुक खरीद लें। ये मेरे पास जो बुक रखी हुई है, मैं इसी के माध्यम से आपको पेज नंबर और grammar का पोर्शन बताने जा रही हूँ। ये देख लीजिए, ये टेंथ क्लास की है, से मुखी के नाम से लिखी हुई है। और ये देखिए, ये नाइन्थ स्टैंडर्ड की है, जिस टाइप की देख लेती है। ये एमपी गवर्नमेंट की बुक है, आप अपने नज़दीकी पड़ोसियों से भी ले सकते हैं या परचेज भी कर सकते हैं। याद रखिए, आपको बुक पुराना नहीं लेना है, क्योंकि एमपी में जितनी भी बुक होती थी पहले वो अल, उसका सिलेबस अलग है। जो अभी ये बुक आई है कुछ इस टाइप के उसके दिख रहे हैं, आप देख सकते हैं, जिसमें एनसीईआरटी बुक है। ये आप इसमें ये देख सकते हैं एनसीईआरटी लिखी हुई है, इसको ध्यान से देख लीजिए आप। ये टेंथ क्लास की बुक है जिसमें प्रथम पार्ट के रूप में लिखा हुआ है। आप ध्यान रखिए, आपको अपडेट बुक ही लेना है और एनसीईआरटी बेस वाला ही एमपी गवर्नमेंट में भी मिल जाती है, या, या फिर टेंथ क्लास की आप सीबीएसई का बुक ही लीजिएगा। ये देखो, ये प्रथम कक्षा की हुई है। आप इसमें शब्दार्थ ऐसे मिलेंगे आपको, उसके बाद अभ्यास मिलेगा, फिर आपको और आगे जाना है। ये देखिए ऐसे, उसके बाद आपको मेन पॉइंट यहाँ मिलने वाला है। ये आपको अच्छे से देखना है, ये योग्यता विस्तार लिखा हुआ है। आप ये वाला पोर्शन हर चैप्टर के एंड में लिखा हुआ है, भाषा विस्तार या योग्यता विस्तार के रूप में लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं जो grammar है वो कितने अच्छे से विस्तार से सरल भाषा में लिखी हुई है, आप इसको पढ़ सकते हैं। देखिए समास का देखिए पूरा अविभाव समास लिखा हुआ है। ये देखिए, देखिए तत्पुरुष समास, कर्मधारा, दिगु और ये बहिर्गृह बहुगृही समास, ये द्वंद्व समास, ये सारे जैसे हिंदी में हम लोग पढ़ते हैं ठीक उसी प्रकार के संस्कृत का बहुत ही विस्तार से लिखा हुआ है। आगे टेंथ क्लास की बुक में कुछ चैप्टरों में आपको ये भाषिक विस्तार के रूप में भी दिया हुआ है। योग्यता विस्तार और भाषिक विस्तार ये दोनों रूप में दिए हुए हैं, आप इसको बहुत ध्यान से देखिए।
आपको एट स्टैंडर्ड, नाइन्थ स्टैंडर्ड और टेंथ स्टैंडर्ड की संस्कृत की बुक का ही विस्तार योग्यता का पोर्शन पढ़ना है। आपको सिर्फ एनसीईआरटी बुक ही परचेस करनी है और उसी का टेक्स्ट बुक पढ़ना है। आप देख पा रहे हैं जिसमें इसमें समास का कितने अच्छे से विस्तार से लिखा हुआ है। ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी जो सिर्फ नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास का है, पर आपको एट स्टैंडर्ड का भी पढ़ना होगा।